एक बार वो पहला के टाइमर रेडियो चाला करते रेडियो और उसमें कदे कदे बारिश वारिश के मोसम में दिक्कत हो जाया करती तो एक दिने नुवे बारिश का टेमर रेडियो में होगी दिक्कत अब रेडियो में एक इस्टेशन पे तो लाट दो बेहन बता रही है कि भी पती और पतनी के बीच में संबंद कैसे बढ़िया रहते है अर दूसरी साइड में वो रामफड भाई बता रहा है किशाना ने अग भई आलू की खेती क्यों करकरी जा है अब दोनवा के कनक्शना पश्म बिढ़ गे कदे कोईशेगी आवा जाओ कदे कोईशेगी अब नू सोच लियो जै मैं नू नमूगर के बोलू तो लाटो बेहन क्योंकि उरा नमाता बेहन बठी है अर उरा नमूगर के बोलू तो रामफड भाई क्यों करके हो या तो बेहनों आप सभी बेहनों को सभी प्रोग्राम सुनने वाली बेहनों को रामफड भाईगी राम राम तो बेहनों आज हम आपको बताएंगे कि पती और पत्नी के बीच में आलू क्यों करवोए जाएं तो बेहनो, जब आप अपने पती का चुनाओं करने जाएं, पती देखने जाएं, तो चैक कर लें, कि बीज आची क्वालिटी का शैक होनिया तो बेहनो, जब आप अपने पती से सुहाग राद पर पहली बार मिलें, तो उसका आदा इस शाकाट का जमीन मगाड दें तो बेहनों पती को भी चाहिए कि वो अपनी पत्नी को खुश करने के लिए हफते में तीन बार से चाहिए जरूर कर दे तो बेहनों अगर आपके पती किसी काम से बाहर चले गए हो तो पडोशियां की टूवल तक काम भी चाल सके है तो बहनो जब आप अपने पती को खाना परोशें तो आलू, गोभी, मटर और एक तसला गोबर की खाद मिलाना ना भूले तो बहनो अगर अपने देश की महिलाएं शिक्षित होंगी तो मंडी मदाम उनके उतने बड़िया लागें आए, एक वडबी वोड़िया हो गया है, हाए हाए भाए हाए, खाट भी खाद भी खड, देटा लध याडा ढ़ भूड़िया और उसका बाभु मारे रूखे रहे थे फिल फर अब डाक्टर थानी अर जो कंपाउंडर था वो पीए पड़ा अब सोचे यार माने कि तो दूर शहर में लेगा जाओगे इतना उमर्ज यागी इस कंपाउंडर पहे करवालो थोड़ी वो डाक्टरियों भी जानता होगा जाका उस दोरे नुक साब देखे नहीं मां के मलेरि अब जो डिटोल सा लगा के इंजेक्शन लगाएकर वो तो थानी बगल में एक पैट्रोल की शीशी दरी थी बरका शीशीर पच्टे ही पुट्टी का लगा दिया लागते ही पुट्टी बाजबडी छोरे पीचा पीचा पुट्टी आगा नुकर पकड़ियों मान पकड़ के बांद जूड के लिए गरा उसका बाभू भूला थारी मा कित गई थी नुक बाभू मा तो नुनु इंजेक्शन लाग दे बाजगी और ओड़े था ही नुक बाबेटे इंजन बेसक पुराना वह ब्रेज पूरी देरी है